नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, ये है मेरे ससुराल की गलियाँ। आप समझ ही गए होंगे कि अभी मैं अपने ससुराल आई हुई हूँ और मेरा ससुराल bihar के एक शहर gaya में है। आप सभी जानते हुए gaya बहुत ही फेमस जगह है। तो बस वहाँ की छत से मैं ये वीडियो शूट करी। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी जगह है, पूरे पहाड़ हैं। दोस्तों, gaya तो सभी जानते होंगे, एक टूरिस्ट प्लेस ही है। तो चलिए आपको अपनी पूरी फैमिली से मिलवाऊंगी। सबसे पहले देख सकते हैं ये हमारे छत है और यहाँ पे बहुत सारे छोटे-छोटे एनिमल और रैबिट्स हैं। ये देखिए पैरोट है और रैबिट्स भी हैं। एक्चुअली क्या है ना, मेरी जो जिठानी है उनकी बेटी को बहुत ज़्यादा एनिमल पसंद है, तो बस ये सब चीज़ें उसे बहुत अच्छी लगती है, इसलिए भाभी ने घर में रखा है छोटे-छोटे एनिमल। और हाँ, ये जो रैबिट देख रहे हैं ना, ये अभी प्रेग्नेंट है, इसको बेबी होने वाला है और इसने अभी तक पंद्रह सोलह रैबिट बच्चे दे चुकी है। तो ये बस बहुत फनी बात है, मैंने कभी ऐसा देखा नहीं है। तो ये देखिए मेरी ससुराल में मेरी जिठानी की बेटी है ये। तो चलिए आपको नीचे पूरी फैमिली से भी मिलवाती हूँ। देखो सब, देखो ये देखिए मेरी फैमिली, ये डुग्गू है, ये मन्नू है। मन्नू बताओ कौन है ये? देखो, और ये है पापा। पापा हेलो बोलिए कैमरा में। सब यहाँ पे देसी खाना खा रहे हैं, लिट्टी चोखा जो bihar का फेमस डिश है। और बनाया किसने, उधर है मेरी भाभी। ये देखिए आराम से बैठी हुई है, इनसे भी मिलवाते हैं आपको। हेलो बोलिए भाभी।
हेलो।
अरे आलिया मैडम है, भाग गई वापस किचन। तो यहाँ आप देख सकते हैं बच्चे सारे पार्क आए हुए, बहुत जिद कर रही थी मेरी बेटी और वो सिस्टर इन लॉ की बेटी, तो दोनों पार्क आए हुए हैं मस्ती करने। आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत जगह है। अगर आप gaya के आसपास रहते हो तो एक बार bihar में ये जगह आप विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे बोटिंग, बहुत सारे लेक है, बहुत सारे।
मजा आ रहा है?
अरे अभी एक बोट आया था कोई और बैठ।
हाँ ठीक है, बैठने दो। देखो इधर, इधर देखो।
चलिए इनसे भी मिलवाती हूँ। ये है मेरी ननद जो अभी मुझसे मिलने आई थी और उनके बच्चे भी हैं, सब मिलकर मस्ती कर रहे हैं और ये सब खा रहे हैं चिकन। एक्चुअली क्या है, हमारे घर में चिकन बनता नहीं है तो हमने बाहर से ही ऑर्डर किया था, तो सारे बच्चे इंजॉय कर रहे हैं क्योंकि बहुत दिनों के बाद सबका मिलना होता है ना, तो बस बच्चों को भी अच्छा लगता है इतने दिनों के बाद। तो बस सब मिलकर खाना वाना खाकर सिस्टर इन लॉ चली गई अपने घर, तो उनको हम बस बाय बाय कर रहे हैं। ये देखिए उनका बेटा भी है ये, इससे भी मिलिए।
तो गाइज़ ये थी मेरी ससुराल की छोटी सी फैमिली और आज की ब्लॉग आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मुझे पता है कि ब्लॉग थोड़ी छोटी बनी है, लेकिन क्या होता है ना, मेरे साथ प्रॉब्लम हो रही है कि मैं जब भी वीडियो शूट करती हूँ ना तो मुझे लगता है वीडियो की लेंथ बहुत ज़्यादा बन गई है और मैं वीडियो को वहीं पे कट कर देती हूँ। लेकिन जब मेरी फैमिली और मेरे रिलेटिव, मेरे व्यूअर्स जब मेरी वीडियो देखते हैं तो उनकी कंप्लेन आती है कि आपने बहुत वीडियो छोटी बनाई है, थोड़ी बड़ी बनाया कर।
जाओ तुम जाओ।
तो ये सब चीज़ों का मैं ध्यान रखने वाली हूँ। और इसके बाद मैं अपने मैके जा रही हूँ तो वहाँ की भी वीडियो शूट करूँगी। एक्चुअली क्या है ना, मेरे ब्रदर का बेटा हुआ है तो उसने एक पार्टी रखी है, तो पूरी फैमिली हम इकट्ठे होने वाले हैं, तो उसका भी अच्छा सा ब्लॉग बनाऊंगी और आपके साथ शेयर करूंगी। और हाँ, इसके बाद एक बात आपसे और कहना चाह रही थी कि इसके पहले मैंने अपने नए घर की वीडियो डाली थी, अगर आपने नहीं देखी तो ज़रूर देखिएगा, बहुत ही अच्छी है। और उसके बाद फिर मैं जब मैंने आपसे वादा भी किया था कि मैं अपने घर के एक एक रूम की वीडियो शूट करूँगी, क्योंकि अभी मैंने पूरा अपना घर सेट नहीं किया है। पर अब क्या हुआ कि मैं घर शिफ्टिंग के बाद आ गई हूँ अपने in-laws के यहाँ, तो मैं वहाँ की वीडियो कंटिन्यू नहीं कर पाई। तो यहाँ से वापस जाऊँगी ना तो पूरी वीडियोस की सीरीज़ बनाकर शूट करूँगी एक एक करके हर एक कमरे की। तो बस यही आपसे कहना चाहती थी। तो गाइज़ बस आज की ब्लॉग यहीं समाप्त करती हूँ और मिलती हूँ एक नई ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।